गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम कुछ बहुत ही अलग करने वाले हैं क्योंकि मैं जो है कंतान की जो jute की बोरी आकी बैग आती है उससे दो बहुत ही प्यारे से organiser मैंने तैयार किए हैं, जो बिल्कुल आप कह सकते हैं कि ज़ीरो कॉस्ट ही है, क्योंकि एक jute की बोरी मैं लेकर आई थी वो मुझे टेन रुपीज़ में मिली थी और उसमें से मैंने दो organiser को तैयार किया और बिल्कुल यूनिक बहुत स्टाइल के वो तैयार हुए हैं। तो वो आइडिया मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपने बहुत सारे जो है organiser देखे होंगे यूट्यूब पर, लेकिन इस तरह का organiser बिल्कुल डिफरेंट है जो आपको बहुत लुक भी दे रहा है और साथ में बनाना बहुत आसान है, दिखने में बहुत ही सुंदर है और ऐसा आपको कहीं और देखने को मिलेगा नहीं। तो कुछ ऐसा हमने जो organiser तैयार किया है वो देख के हर कोई बोलेगा वाह ये क्या बनाया है, कहाँ से बनाया है, कैसे बनाया है। तो आप भी ऐसा ज़रूर से तैयार कीजिएगा। तो चलो शुरू करती हूँ मैं कि ये मैंने कैसे तैयार किया है। Organiser बनाने के लिए मैंने कार्डबोर्ड बॉक्स और ये jute की बैग ली है। ये बैग आपको आसानी से ग्रोसरी शॉप पे या तो सब्जी वाले के यहाँ आसानी से मिल जाएगी। और इसको जब फटा हुआ टुकड़ा है वो मैंने इसमें से अलग कर लिया और इसका लिखा हुआ भाग हम अंदर की बाजू रखेंगे और इसके कारण ये बहुत ही प्यारा सा हमारा लुक वाला हमारा जो है ये organiser हम इसमें से तैयार करेंगे। इस तरह के अगर आप मार्केट में इस तरह का jute का कपड़ा लेने जाते हैं तो ये वन ट्वेंटी रुपीज़ मीटर मिलता है और इतना टुकड़ा मुझे सिक्सटी रुपीज़ में मिला है। और नीचे आपने देखा कि ये jute की बड़ी सी बैग हमको टेन रुपीज़ में मिली है और इस टेन रुपीज़ में से हम दो organiser को तैयार करने वाले हैं। पहले organiser को हम ये Fevicol की मदद से ही इसे चिपकाइए, glue gun की मदद से ना चिपकाइए और तो इससे ये बहुत मजबूताई से चिपकेगा और आपका ये बहुत लंबे टाइम तक आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसके दोनों बाजू में थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है और ये इसे कैसे चिपकाना है इसके मैंने बहुत सारे वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है, तो मेरे कार्डबोर्ड बॉक्स के वीडियोस को देखकर आप ये कैसे करना है ये आप वहाँ से देख सकते हैं। अब इसके अंदर भी हमें कपड़ा लगाना है, लेकिन वो कपड़ा हमें cotton का ही लगाना है, रेशमी या तो ऐसा कोई भी कपड़ा ना लगाइए, क्योंकि ये जो कंतान है हमारा jute है उस पर हम जब cotton का कपड़ा लगाएंगे तभी इसका लुक जो है बहुत अच्छा आएगा। तो आप यहाँ पर किसी शर्ट का, कुर्ते का कपड़ा लगा सकते हैं जो इसके साथ कलर में मैचिंग हो और उसमें भी कुछ एंटीक सा लुक हो। तो मैं इस तरह के कुर्ते का कपड़ा यहाँ पर लगा रही हूँ और इस तरह से मैंने दोनों ही organiser में Fevicol की मदद से इसे चिपका दिया है। और इस तरह से जब आप बनाते हैं ना तो सच में मानिए बहुत अच्छा लगता है। और अभी लॉकडाउन के टाइम में आप घर पे ही इस तरह के organiser आसानी से तैयार कीजिए। अब इसके चारों बाजू की जो बॉर्डर है आप देख रहे हो थोड़े अनइक्वल सी लगती है, क्योंकि हमने जो है इस तरह का खद्दर टाइप का थोड़ा हमारा मोटा है हमारा ये कार्डबोर्ड बॉक्स पे जो jute का, तो ऐसा लगता है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस तरह से लेस बना के भी इसके आजू बाजू लगा सकते हैं। अगर आपके पास लेस के दो टुकड़े हैं तो आप इसे जोड़ के इस तरह से लेस बना दीजिए। और मैंने इस दोनों ही organiser पर लगा दिया है और नीचे की साइड भी लेस लगाई है। अब मैंने क्या किया, एक बॉक्स का टुकड़ा काटा है कार्डबोर्ड में से और इस तरह से मैं जो है इस पर अपने कपड़े सुखाने की जो दूरी आती है उसे लगा रही हूँ। इसका भी मैंने एक वीडियो आपके साथ आगे शेयर किया है organiser का। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दूँगी, तो आप वहाँ से भी इसे देख के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से तैयार कर लेने के बाद हमें glue gun की मदद से इसे इस तरह से यहाँ पर चिपकाना है। आपको जो है glue gun की मदद से इसके ऊपर की जो डोरी है वही भाग चिपकना चाहिए। कार्डबोर्ड पे जिस पे हमने लपेटा है वो बिल्कुल भी इसमें हमें चिपकाना नहीं है। इस तरह चिपका लेने के बाद हम कैंची की मदद से इसे काट लेंगे और हमारा एक बहुत अच्छा बोहो लुक तैयार हो जाएगा। तो देखिए बड़ी आसान वे में हमने जो है कपड़े सुखाने की दूरी से ही इसको तैयार कर लिया है। अगर आपको लगता है कि कहीं कहीं पर बराबर नहीं लगा है तो आप वहाँ पर glue gun की मदद से इसे लगा के बहुत अच्छा सा लुक दे सकते हैं। मैंने आपके साथ साड़ी की लेस के टुकड़ों का उपयोग करके आप किस तरह से organiser बना सकते हैं उसका वीडियो भी शेयर किया है। तो उसमें मैंने जब लेस यूज़ की थी तो उसकी लेस थोड़ी बच गई थी, तो मैं यहाँ पर उसी का वो लेस का उपयोग कर रही हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूँगी। वो वीडियो आप लोगों ने बहुत ही पसंद किया है तो आप इसे ज़रूर से देखिएगा। और देखिए हमारा जो organiser है बड़ी आसान वे में तैयार हो गया है। अब दूसरे organiser के लिए मैंने क्या किया है कि कोई भी रेंडमली डिज़ाइन आपको बनानी है अपने हिसाब से, और मैंने कपड़े सुखाने की डोरी को इस पर लगा रही हूँ। कैसा लग रहा है मेरा ये आइडिया, पसंद आ रहा है ना? तो आप इसे ज़रूर से तैयार कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के आप जब कोई भी क्रिएटिविटी करते हैं तो क्या होता है कि आप में पॉजिटिव थॉट की एनर्जी आती है और ये बहुत ज़रूरी है इस समय लॉकडाउन में। तो आप इस तरह का ज़रूर से कुछ ना कुछ बनाते रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे सोमवार और शुक्रवार को मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और क्रिएटिविटी से भरे हुए मेरे ये वीडियो आप ज़रूर से अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, खुद इसमें को बनाइए और अपने जो आइडिया है, थॉट है, वो मेरे साथ आप जो है शेयर कीजिए। और इस तरह से आप इसे लगा दीजिए। और इसके बाद मैंने क्या किया, ये जो डोरी है उसी में इसको मैंने खोल के उसी के मैंने जो है छोटे-छोटे से लटकन टाइप बना के इसके ऊपर लगा रही हूँ। बिल्कुल ही मैंने वाइट पे वाइट लगाया और ये बहुत प्यारा लग रहा है, कुछ डिफरेंट भी लग रहा है। तो मैंने इस तरह से इसे तैयार किया है। पसंद आया ना आपको? तो आया ही होगा, तो इसे ज़रूर से तैयार कीजिएगा और अपने कबोर्ड में जब आप रखिएगा तो बड़ा ही यूनिक, बड़ा ही डिफरेंट लगने वाला है। और कोरोना के समय में आप बिल्कुल भी बाहर ना निकले, स्टे होम, टेक केयर और मिलते हैं नए वीडियो के साथ।